हेलो बच्चों, I am Pulkit, your physics mentor. आज हम Gravitation का पार्ट सेकंड और जिसका नाम है acceleration due to gravity of the earth की बात करेंगे। ध्यान रखिएगा जी, एक इसका पार्ट ये वाला बनेगा, एक सेकंड वाला पार्ट और आएगा, मतलब इसका पार्ट नंबर थर्ड बोल सकते हैं। उसमें हम वेरिएशन की बात करेंगे, हम हाइट की बात करेंगे, हम डेप्थ की बात करेंगे, मतलब एल्टीट्यूड और लैटिट्यूड की बात करना स्टार्ट करेंगे। ये लेक्चर बहुत ही बेसिक लेक्चर है ताकि आपको पता लग जाए कि अगर किसी हाइट पे जाते हैं, सरफेस पे जाते हैं तो वैल्यूज फोर्स के लिए या उसके लिए Gravitation फोर्स की वैल्यू क्या आती है। ध्यान रखना जी, बहुत ही सिंपल चीज़ है, बहुत ही समझने वाली चीज़ है और relation between G and capital G के बारे में चर्चा करेंगे और न्यूमेरिकल की बात करना स्टार्ट करेंगे। आज का लेक्चर आप ऐसा बोल सकते हो बहुत ही बेसिक रहेगा और बहुत ही जानदार रहेगा। अगर आपको इसकी नॉलेज रहेगी तो आगे आप जितने भी लेक्चर्स आएंगे Gravitation के, इवन आगे कोई भी चैप्टर की बात करोगे आपको चीज़ों को रिमेंबर रहेगा, ये चीज़ें ऐसे होती हैं। ठीक है, चलिए शुरू करते हैं। इसको करते हैं नीचे और इसको करते हैं हम ऊपर। आज ऐसा कोई पार्ट नहीं है जो आपको बहुत ज़्यादा डेप्थ में जाएगा। पार्ट ये है कि बस चीज़ों को समझना है और चीज़ों को याद रखना है ताकि किसी प्रकार की दिक्कत ना आए। हमारी जो अर्थ है वो एक, अ, स्फीयर की तरह वर्क करते हैं, स्फीयर की तरह मानते हैं, होती नहीं पर मान, मान लेते हैं। तो हम बोलते हैं उसके लिए डेंसिटी का काम है, क्या बोलेंगे, कंसीडर द अर्थ, अरे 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 अरे, consider the earth to be a sphere of radius R and uniform density कितनी है, रो की बात करेंगे। तो हम क्या होता है, रो क्या होता है, रो होता है मास अपॉन में वॉल्यूम। ध्यान रखना जी, ये मास एस है, ये है वॉल्यूम। तो रो इंटू वॉल्यूम क्या आएगा, मास की वैल्यू आएगी। तो हमने क्या बोला, स्फीयर की तरह चार बटा तीन पाई आर क्यूब मानते हो, और रो की बात करना स्टार्ट करा, दिस इज द मास. अगर हम क्या मान रहे हैं, स्फीयर की तरह, और स्फीयर की तरह ही ट्रीट करते हैं, वैसे होता नहीं जी। ठीक है, एम की वैल्यू क्या आएगी, चार बटा तीन पाई आर की क्यूब। अब हम क्या करेंगे, अब इसमें क्या चीज़ें देखना स्टार्ट करेंगे। जैसे मान लो आपने सरफेस से कुछ रेडियस पे कोई दूसरा मास पड़ा है आर, जो आर डिस्टेंस दूरी पर है, उसके लिए हम देखते हैं स्टार्टिंग का पहला पार्ट हमारा, at points above the earth surface. मान लो, सुनिए जी, मान लो ये आपकी अर्थ है, ये अर्थ की रेडियस कितनी है, कैपिटल आर है। सुनना जी बहुत ध्यान से काम। इसका मास एम है, सेंटर टू सेंटर की बात करेंगे, एक मास ऐसे पड़ा है, डिस्टेंस कितनी है, आर है। अब आपको साफ साफ शो हो रहा है कि आर इज ग्रेटर देन क्या है, कैपिटल आर है, नॉर्मल सी बात है। अब इसके लिए फोर्स की वैल्यू क्या आएगी, G M M upon R square. इसका हमने मास मान लिया कैपिटल एम है, कैपिटल एम है, और इसके लिए हमने क्या मान लिया, स्मॉल एम है। दोनों के बीच रिलेशन क्या आएगा, G M M upon R square. बोला क्या है, ए पॉइंट मास, ये हम क्या बोलेंगे, पॉइंट मास। यहाँ लिख देता हूं ताकि परेशानी दिक्कत दुविधा ना आए। ध्यान रखिए जी, ऐसे मत सोचना कि आप जो सर हाइट वाली बात कर रहे हो, लेटीट्यूड वाली बात कर रहे हो, वो करवाओगे नहीं क्या। अगले लेक्चर में वही करवाएंगे, पर बेसिक नॉलेज देना बहुत ज़रूरी है, नहीं तो काम बनना स्टार्ट नहीं होगा। और इसका जो रिलेशन है जी और जी का, वो बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। चलो कोई बात नहीं। Outside the earth at the distance R from, R from ये लिया छोटे वाला आर, its center, then gravitation force on the point mass m is, इस पॉइंट मास के लिए क्या आएगा, F बराबर में G M M upon R square की बात करना स्टार्ट करेगा। मानते हो, मानते हो, मानना पड़ेगा। ये डायग्राम बिल्कुल ऐसे ही रहेगा, करेक्ट रहेगा। तो हमने अर्थ का मास क्या माना, कैपिटल एम। अच्छा, अरे स्पेलिंग गलत लिखते हो, अरे बच्चे क्या बोलेंगे, स्पेलिंग नहीं आती। अरे आती है, गलत लिखी गई, ठीक है, मानते हो, मानते हो। अब मान लो एक चीज समझो, छोटी सी, यहीं पे बताता हूँ सब कुछ। अब ये जो आर हम बोलते हैं कोई मास है, वो क्या आ गया, अंदर आ गया। अंदर मतलब डेप्थ की बात करना स्टार्ट करेंगे। तीसरा केस बनेगा, वो अगर इसकी रेडियस या इस मास कहाँ है, इसकी सरफेस पे पड़ा है, तो आप बोल सकते हो आर बराबर आर की बात कर रहा है। अब जब डेप्थ में आएगा, डेप्थ का नॉलेज लेना जरूरी है जी। आओ आगे देखते हैं। वो बोल रहा है at point below the earth surface, suppose a, बहुत ध्यान समझिए, suppose a point mass M is located at a point P, कहाँ गया पी, ये रहा P, in a mine at a depth D below the earth surface की बात करेगा। Thus the point P lies outside the sphere of radius R inside the shell of thickness. मतलब क्या बोल रहा है कि मान लो ये अर्थ की रेडियस कितनी थी, आर थी। सुनना जी बहुत ध्यान से। अब मास कहाँ आ गया, अंदर आ गया। अब सुनिए जी, इसमें क्या है, चक्कर पड़ता है बच्चों को कि अब इस एम की बात कर रहे हैं और ये बाहर जो पार्ट है ये किसी तरह बिहेव करना स्टार्ट कर देगा शेल की तरह। किसकी तरह, शेल की तरह। स्पेरिकल शेल लिख दो। हाँ हाँ हाँ, क्या लिखते जा रहे हो, हाँ स्पेरिकल शेल की बात करना स्टार्ट कर रहे हैं। अब जो सारा काम चलेगा इस इसके अकॉर्डिंग चलना स्टार्ट करेगा, मतलब इसके जो हमारा डोटेड पार्ट है इसके अकॉर्डिंग। तो हमने क्या बोला, पूरा ये आर था, ये कितना था, डी था, तो हम बोलेंगे डी बराबर में क्या आएगा, आर माइनस आर की बात करना स्टार्ट करेगा, ठीक है। अब पहले तो हमने लिया था मास एम लिया था, पर इस मास एम से काम चलने वाला नहीं है, तो हम क्या बोलेंगे, इसके लिए क्या बोलेंगे, एम आर की बात करना स्टार्ट करेंगे। क्या करेंगे, एम आर की। तो एफ बराबर में क्या आएगा, G M M R upon R square. देखो अभी कुछ भी ऐसा काम नहीं है, काम करना स्टार्ट करें, बिल्कुल आसान चीज चल रही है। मैं बोला बेसिक है, आते ही जो देखो हर लेक्चर के पहले ही आपको बता देते हैं ये चीज़ होगी या नहीं होगी, बहुत ही बेसिक काम है। न्यूमेरिकल्स में थोड़ा सा थोड़ा सा जोर आएगा, थोड़ा सा बिल्कुल ही, उसके बाद काम करना स्टार्ट होगा। पर नेक्स्ट जो लेक्चर होगा बहुत ही शानदार है, बहुत ही शानदार, पर इसका बेसिक नॉलेज नहीं लोगे तो आगे में दिक्कत आएगी, साफ सी बात है। चलो कोई बात नहीं, चलो बारी बारी बोले हैं, बोलते रहेंगे। अच्छा क्या होता है, किसी भी आप बोलोगे सर ये मास यहाँ पर ऊपर आ गया, पर ये जो बाहर वाला मास है वो भी तो अट्रैक्ट करेगा ना बेटा। शेल के लिए कोई भी इलेक्ट्रोस्टैट में जाओगे तो उसके लिए वैल्यू जो होती है वो जीरो मानते हैं, ठीक है। शेल के लिए आप जब जाओगे उसमें आपको इलेक्ट्रोस्टैट में बताया जाएगा, बारहवीं की बात है, पर आप इसके लिए आप ऐसे मानो कि एम के लिए हमने क्या बोला, एफ बराबर में G M M R upon में आर स्क्वायर। अब ये जो एम है, ये जो एम आर की बात कर रहे हो, क्या ये एम आर की बात हो जो पुरानी की हमने डेंसिटी में वही सेम रहेगी? नहीं, इसकी चेंज हो जाएगी, क्योंकि ये कहाँ आ गया, इसके अंदर आ गया, इसके अंदर आ गया। तो इसके लिए हम क्या बोलेंगे, एम आर के लिए क्या बोलेंगे, चार बटा तीन पाई आर क्यूब रो की बात करेंगे, डेंसिटी की बात करें, this is the density, देखो बहुत ही बेसिक सा इसलिए आराम से बताए जा रहे हैं, कोई दिक्कत नहीं आ रही इसमें। डेंसिटी, तो इसके लिए वैल्यू क्या किया हमने, R cube upon R cube का ऊपर नीचे मल्टीप्लाई कर दिया, जिससे कोई फर्क नहीं पड़ेगा। Sorry, R cube upon R cube का ऊपर नीचे मल्टीप्लाई कर दिया, तो वैल्यू क्या आई, M R cube upon R cube की बात करना स्टार्ट करेंगे। और जो वैल्यू पुट कर दी एट the end हमारे पास आंसर क्या आ गया, F G M M R upon में आर क्यूब की बात करना स्टार्ट करेगा। अब इस कंडीशन में क्या है, कैपिटल आर क्या है, बड़ा है, चेक करिए, अरे हो जा रहे पीछे भाई, इसमें कैपिटल आर क्या है, बड़ा है, तो हमने क्या बोला, R is greater than less than जो भी है वो क्या होगा, स्मॉल are की बात करना स्टार्ट किया, मतलब कैपिटल आर की वैल्यू क्या है, ज़्यादा है, ठीक है। अपनी चर्चाओं को समझे, एक बार वापस समझाना चाहूँगा ताकि काम बढ़ना स्टार्ट हो, ठीक है। देखिए क्या हुआ, पहले आप किसी हाइट पर थे, ठीक है, किसी हाइट पर आपने पॉइंट मास ले लिया, और मैंने आपको क्या बोला था, पॉइंट मास के लिए हम क्या बोलते हैं, दोनों के अट्रैक्शन की जब बात करना स्टार्ट करते हैं तो हम बोलते हैं G M M upon R square. Same चर्चा रही थी, सेम चर्चा रही। अभी जब आप हाइट की बात करोगे, जब वेरिएशन की बात करोगे तब बात अलग करेंगे, ठीक है। आपने बोला G M M upon R square, gravitation force की बात कर सकते हो, कर सकते हो, ठीक है। इसमें एक चीज और ऐड कर सकते हैं, अगर आप शेल थ्योरम की बात करना चाह रहे हो तो भी हम काम करना स्टार्ट करते हैं, सेम बात करेगा, शेल थ्योरम सेम बात करेगा, तो ये पढ़ लो, वो काम अपने आप बनना स्टार्ट हो जाएगा। एक ही चीज है तो दो चीजें पढ़ने की आवश्यकता नहीं रहेगी, buy one get one free आएगा। फिर हमने बोला कि जो मास हमने बीच में इसको भेजा है, इस मास के बीच में जो भेजा है, इस मास के लिए पुराने वाली मास की डेंसिटी तो ले सकते हैं, क्योंकि उसके लिए तो हमने पूरे की बात करी थी, अब हम किसकी बात करें, इसकी बात करना स्टार्ट करें। तो एम आर की बात कैसे करेंगे, इस तरह करेंगे, आर क्यूब का ऊपर नीचे मल्टीप्लाई कर दिया, कर दिया, और इसके बाद हमारी जो वैल्यू आई वो आई एफ बराबर में G capital M small M upon R cube into R. Clear है चर्चा, क्लियर चर्चा, ये वैल्यू हमने पुट कर दी एम आर की जगह। मानते हो, मानते हो, मानना पड़ेगा। चलिए जी, दो हो गए, तीसरा लास्ट है, बिल्कुल आसान चीज़ है। इसमें क्या बोलेंगे, इसमें बोलेंगे कि अब जो हमारी रेडियस है आर बराबर में क्या आ गई, आर आ गई, क्योंकि ये मास यहाँ पड़ा है। तो आप क्या बोलोगे, जी एम एम अपॉन में आर स्क्वायर. अरे रे काहे दिक्कत कर रहे हो रे, मानते हो, मानते हो, अरे काट पीट कर दो रे, लो आर स्क्वायर आ गया, आर बराबर में क्या है, आर है। थ्योरी में क्या पढ़ा जाएगा, थ्योरी में पढ़ा जाएगा कि कैसे पढ़ा जाएगा। If the point mass M is situated on the earth surface then the R बराबर R and the gravitational force on the mass M is, ये रहा, ठीक है। तीनों चीज़ समझ आ गई, कोई दिक्कत नहीं, दुविधा नहीं होनी चाहिए जी। चलो जी, अब जो काम आने वाला है, इसको आप ऐसा करो जी, आ, मतलब कुछ भी लिख दो ऊपर, पर बहुत ही इंपॉर्टेंट है जी, बहुत ही ज्यादा, मतलब बहुत ज्यादा, मतलब बोल नहीं सकते इतना, इतना इंपॉर्टेंट है। चलो बोलेंगे, relation between G and capital G, G gravity वाला, ग्रेविटी वाला और जी ग्रेविटेशन कांस्टेंट की बात करना स्टार्ट कर रहे हैं। मान लो जी आपका जो मास इस तरह ऊपर पड़ा है, ये ऊपर पूरा डेप्थ में नहीं है, यहाँ पड़ा है मास, ठीक है। अब इसको सेंटर क्या करेगा, अट्रैक्ट करेगा। बहुत सिंपल से फंडे के तरीके से बता देंगे। अच्छा, एफ बराबर में क्या होता है, एम जी होता है। अरे होता है रे, काहे दिक्कत कर रहा है, होता है। अच्छा, आप एफ बराबर में Gravitation फोर्स क्या पड़ गया हो, G capital M small M, आपका कैपिटल और स्मॉल सेम ही लगता है ना। अरे हाँ रे, कोई बात नहीं, क्या आएगा, आर स्क्वायर। और आपने रेडियस आर ली है तो इसको छोटा ना मान के क्या मानोगे रे, बड़ा मानेंगे रे बाबू राव। हाँ रे यार, फर्स्ट और सेकंड, अरे यार पहला और दूसरा को बराबर करिए रे, क्या आएगा, एम जी बराबर में G capital M small M upon में आर स्क्वायर, काटा काटा, जी बराबर में क्या आएगा, G capital M upon R square. ध्यान रखिएगा जी, रिलेशन बड़ा ही इंपॉर्टेंट है और बड़ा ही कामदायक है। G constant, M constant, R नहीं है कांस्टेंट। हम क्या बोलेंगे, मतलब जी की वैल्यू आर पे वेरी करती है। अरे क्या बात बोल दी, पर सर आपने तो बोला था जी बराबर में 9.8 की बात कर सकते हैं, मीटर पर सेकंड स्क्वायर की बात करेंगे। अरे बेटा बोला था, बोला था और अभी भी बोल रहे हैं। अब इसमें क्या बात है, सुनिए जी, अब क्या बात है, वेरी कैसे करेगी, इसका रीजन है इसमें, इससे हमने वैल्यू जो निकाली है ये वैल्यू इसी से आई है, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, क्योंकि जी की वैल्यू छः पॉइंट छः दस की बार माइनस ग्यारह, एम की वैल्यू रखी है दस की बार माइनस दस की बार चौबीस, छः इंटू जो भी है, और आर की वैल्यू चौंसठ सौ रख के वैल्यू करी है। अब मैंने बोला कि जी की वैल्यू अगर ऊपर जाएंगे नीचे जाएंगे उसमें क्या करेगी, वेरी वेरी करेगी, उसकी रेडियस वेरी करेगी, और उस टाइम छोटी जी की वैल्यू क्या हो जाएगी, चेंज हो जाएगी, छोटे जी की वैल्यू क्या हो जाएगी, चेंज हो जाएगी। अब मान लो आप ऊपर चलेगी, रेडियस क्या हो जाएगी, कुछ ज़्यादा हो जाएगी या कम हो जाएगी, इधर नीचे आ गए तो कम हो जाएगी, जो भी होगा आर की वैल्यू पे डिपेंडेंसी रहेगी। कौन से, कैपिटल आर की बात करना स्टार्ट कर रहे हैं। अब एक बात और समझिए जी, अगर मैं बोलूँ, वैसे तो चौंसठ सौ फिक्स मानते हैं हम इसकी, अगर मान लो कि आपकी ये है अर्थ की बात करना स्टार्ट कर रहे हो, आप अर्थ में ऊपर जा रहे हो, ऊपर ये जा रहे हो, इधर जा रहे हो, इधर जा रहे हो, ऊपर की बात नहीं, साइड में जा रहे हो, कहीं भी जा रहे हो, आप क्या कह रहे हो, उसके लिए आर की वैल्यू जी के लिए क्या करना स्टार्ट कर देगी, वेरी करना स्टार्ट कर देगी। बस सीधी सी बात है, क्योंकि जी और एम क्या रहेंगे, कांस्टेंट रहेंगे, यूनिवर्सल कांस्टेंट थोड़ी बोला है, तो इसलिए बोला है कि जी की वैल्यू क्या करती है, वेरी करती है। बारी बारी एक ही बात बोल रहे हैं, कोई बात नहीं, उससे कोई फर्क नहीं पड़ता। Suppose a body mass lying on the surface according to law of gravitation the force attraction of the earth of the body, ये आपको बता दिया। हाँ हाँ हाँ, और लास्ट में जो आएगा छोटा जी बराबर में आएगा जी एम अपॉन में आर स्क्वायर। स्टार मार्क कर लीजिए, बहुत ही इंपॉर्टेंट है जी। बोला है this gives acceleration due to gravity on the surface of the earth, the value of G independent of the mass, size and shape of the body falling under gravity. R की बात नहीं करी, क्या बोला है, इंडिपेंडेंट किससे है, मास से है, साइज से है और शेप से है।
और इसमें वैल्यू क्या आई है, आर भी तो है, पर आर पे डिपेंडेंट रहती है, ध्यान रखना, नोट डाल लेना जी, ठीक है। मानते हो, मानते हो, मानना पड़ेगा। क्वेश्चन का दौर स्टार्ट हो गया, पहला क्वेश्चन आपके सामने है। पहला जो रिलेशन बताया था ना, चार बटा तीन पाई आर रो वाला, बहुत ही काम आने वाला है। चलिए पहला क्वेश्चन है, a man can jumps 1.5 metre high on the earth, calculate the approximate height might be able to jump on a planet whose density is one quarter, oh quarter that of the earth and whose radius is one third. ओहो, और रो डैश कितना दिया है, रो अपॉन चार ऑफ द अर्थ रेडियस। पूछा क्या गया है, पूछा क्या गया है, अप्रोक्सीमेट हाइट की बात करनी स्टार्ट करना चाह रहा है। आओगे मेरे साथ, आ जाओ, ठीक है। अब देखो मैं पहला जो क्वेश्चन है वो आपको पूरा तरीके से बता देता हूं, उसके बाद उस वैल्यू को सीधा यूज करना स्टार्ट कर देंगे। कैसे, हमने बोला है जी बराबर में जी एम अपॉन में आर स्क्वायर, ठीक है, मानते हो, मानते हो, मानना पड़ेगा। अच्छा, हमने मास से क्या निकाला था, चार बटा तीन पाई आर क्यूब रो, ठीक है, वैल्यू पुट करते हैं, वैल्यू पुट करो रे बच्चा। हाँ रे, काहे दिक्कत कर रहा है, काटा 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 काटा, चार बटा तीन जी पाई आर रो, ये आपकी जी की वैल्यू आ गई, ठीक है। अब देखो ये तो जी की वैल्यू निकाल ली, अब जी डैश की जो वैल्यू आएगी, मतलब हम क्या बोलेंगे, जंप की बात करना स्टार्ट कर रहा है, और उसके जी डैश में क्या होगा, उसमें वैल्यू क्या जाएगी, आर डैश की वैल्यू क्या आएगी, आर बाई थ्री रखा है, रो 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 बटा फोर रखनी पड़ेगी, वो वैल्यू कैसे आएगी, ऐसे आएगी, हाथ से आएगी, हाथ से निकालो रे आईडी, आईडी नहीं रे वैल्यू रे। जी डैश क्या आएगा, जी डैश आएगा चार बटा तीन G constant pi constant R dash rho dash. अरे यार ये तो बच्चा भी कर देगा, छोटा छोटा बच्चा है वो कर देगा रे, काहे दिक्कत कर रहे हो, अरे क्या करते हो रे बाबू राव। तो इन दोनों की वैल्यू आ गई, आ गई। अब एक बात समझो, साथ साथ बोला गया हमें अप्रॉक्सीमेट हाइट की बात करना स्टार्ट कर रहा है, दोनों की एनर्जी को हम क्या कर देंगे, बराबर कर देंगे, ठीक है। इन दोनों वैल्यू चेक करते हैं, चार बटा तीन pi G R rho G dash, चार बटा तीन pi G R rho dash. Clear है चाचा, क्लियर है चाचा, चलो आओ मेरे साथ। ओके ओके ओके, क्या बातें, क्या मुलाकातें, और क्या क्या बोल रहे हो रे, हम तो भूल गए क्या। अरे आर डैश बोलो ना कितना है, अरे यार आर बटा तीन रो बटा चार, आर बटा तीन रो बटा चार। रोना नहीं रे, हंसना है, जिंदगी का दूसरा नाम क्या है, हंसना, ठीक है। अच्छा एक काम करो, एक काम करो, चार बटा तीन, चार बटा तीन G G pi pi R R rho, इसको पूरे को रख दो छोटा जी, अरे हाँ रे छोटू जी, एक बटा बारह और छोटा जी लोचा है क्या? अरे काहे लोचा है रे, जी डैश है रे, चार तीन बारह, कुछ गलत थोड़ी कर रहे हैं, कुछ गल-, गलत थोड़ी कर रहे हैं। वन थर्ड और वन क्वार्टर सही तो कर रहे हैं, हाँ कितना है, सही आया है, एक बटा बारह की बात करना स्टार्ट करेगा। लीजिए जी आपके सामने है। क्लियर है चर्चा, क्लियर है, कोई दिक्कत नहीं, दुविधा नहीं होनी चाहिए, मानते हो। पर उसने पूछा है हमें हाइट बताइए, हाइट बताइए। अब बोलते हैं प्लेनेट की बात कर रहे हो उस टाइम, और जब वो जंप करता है दोनों टाइम के लिए एनर्जी की बात करना स्टार्ट करते हैं, वो इक्वल है, अप्रॉक्सीमेट मानना है ना। तो एम से एम कटाएगा, हम एच डैश नहीं, तो हम बोलेंगे जी डैश की वैल्यू कितनी है बेटा जी, एक बटा बारह जी, एक बटा बारह into G into H dash equals to G H काटा काटा, एच डैश की वैल्यू क्या आ जाएगी, बारह इंटू एच की बात करेगा। अरे यार एच की वैल्यू कितनी है, बोलो रे यार बाबूराव, बोलो रे यार कितना है, अरे क्या बोल रहे हो, वन पॉइंट फाइव की बात करना स्टार्ट कर रहा है। अरे यार, अरे अरे क्या हो रहा है, बारह इंटू एक पॉइंट पाँच, बारह पाँच साठ, छः बारह एक पाँच अठारह, अठारह मीटर। हाँ हाँ ये छः लगा रहने दे, तुम बोलोगे गलत करते हो रे गुरुजी, गुरुजी गलत करते हो। अरे कहाँ गया रे, ये रहा रे, काहे दिक्कत की है। अरे एच डैश हरे, एच डैश हरे, एच डैश हरे, काहे परेशान हो रहे हो। हाँ हाँ कहाँ दिक्कत कर रहे हो। इसने एच डैश की वैल्यू देखो क्या लिखी है, बारह। अरे बेटा कुछ नहीं किया, एम से एम काट देख, एम से एम काट, जी से जी काट, और एच डैश की वैल्यू क्या आ गई, बारह एच। ओ हो हो, ये एच नीचे पलटी मार के इधर आ गया, तब हम कहें दिक्कत क्या होगी। ये एच यहाँ पर है, ये शफल होके इस साइड आ गया और मल्टीप्लाई करके अठारह मीटर आ गया। कोई बात नहीं, वो कोई चक्कर वाली बात नहीं है। स्लाइड नीचे आ गई थी एक्चुअली, कोई बात नहीं। हमारा आंसर कितना आ रहा है अठारह, इसका भी कितना आ रहा है अठारह। एक बार वापस पढ़ाएं, वापस पढ़ाएं क्वेश्चन को, बड़ा ही जानदार क्वेश्चन है। देखो अब देखो एक बात सोचो, अगर ये तुम चीज़ ना पढ़ते ना तो एल्टीट्यूड और लैटिट्यूड में हम ये चीज़ डिस्कस नहीं करते, स्टार्टिंग में बहुत थोड़ी डिस्कस करते, फिर दिक्कत आनी स्टार्ट होती, दिक्कत आती फिर तो दिक्कत आ जाती। अरे अरे चलो कोई बात नहीं। मैन जंप कर रहा है डेढ़ metre high on the earth, calculate the approximate height और might be able to jump on a planet. तो दोनों के लिए एनर्जी की बात कर ली। अरे नीचे करो रे, कहाँ है, अरे कहाँ है रे बाबू राव, ये रहा है। हमने man puts the same energy in jumping high on the earth and planet. कहानी खत्म, खेल खत्म, हम जीते तुम जीते, मनाओ जश्न। क्या बात, क्या बात, क्या बात, क्या मुलाकात। बोला है if the earth were made of lead of relative density ग्यारह पॉइंट तीन, what then would be the value of acceleration due to gravity on the earth surface of the earth. Radius of the earth इतना है। हमें देख सुनिए जी, ध्यान रखना जी, आपके क्वेश्चन में इसकी वैल्यूज चेंज होके आ सकती हैं, ठीक है, आर की वैल्यू चेंज कर सकता है, एम की वैल्यू चेंज कर सकता है, जी की वैल्यू चेंज नहीं करेगा, ठीक है, क्योंकि वो आंसर जो देना चाहेगा ना चार ऑप्शन में, उस हिसाब से वैल्यू दे देगा। तो परेशान नहीं होना, आप बोलोगे सर ने तो ये पढ़ाया था ये आ गया, अहं, नहीं, गलत काम हो जाएगा। चलो ठीक बात है। अच्छा कुछ नहीं करना जी, आपसे कुछ नहीं पूछा, उसने पूछा है सिर्फ what is what, what will, what would be the value of acceleration due to gravity की बात करना चाह रहा है, जी की बात कर रहा है, वही सेम बात करनी है, कुछ भी दिक्कत नहीं करनी, मैं पूरा करवा देता हूँ, चलो कोई बात। जी एम अपॉन में आर स्क्वायर, एम की वैल्यू मैं सीधा रखूंगा बेटा चार बटा तीन पाई आर क्यूब रो अपॉन में आर स्क्वायर। कहानी खत्म, खेल खत्म। कुछ लोचा कर रहे हो, कुछ लोचा कर, लोचा हमारे दिमाग में आ गया रे। <laughs> क्या बोलते हो रे बाबूराव। लो कहानी खत्म, खेल खत्म। एक लाइन का क्वेश्चन है, क्वेश्चन आया हुआ है कहाँ पर? अरे हमारे बोर्ड पे आया हुआ है रे, काहे परेशान हो रहे हो। चार बटा तीन जी की वैल्यू छः पॉइंट छः सात इंटू दस की पावर माइनस ग्यारह इंटू बाईस बटा सात, और कितना है छः पॉइंट चार इंटू दस की पावर छः, और रो कितना है ग्यारह पॉइंट तीन, डेंसिटी है ना, इंटू दस की पावर तीन किलोग्राम की बात करना स्टार्ट करेगा रे। हाँ रे बाबूराव चेक कर ले, चार बटा तीन, अरे चार बटा तीन काटा काटा, अरे ये रहा चार बटा तीन पाई जी आर रो, चार बटा तीन पाई जी आर रो, कहानी खत्म, खेल खत्म। छः पॉइंट छः बाईस बटा छः सब ठीक है। वैल्यू कितनी आ रही है, कितनी आ रही है, बाईस पॉइंट इक्कीस आपकी नज़रों के सामने हमने इसको चुरा लिया। हाँ रे काहे दिक्कत कर रहा है, सही बात है, सही बात है, आसान चीज़ है, मुश्किल नहीं है, मुश्किल नहीं है बिल्कुल भी। ये क्वेश्चन करने के तरीके हैं जी, आपसे जैसा जैसा क्वेश्चन में पूछा जाएगा, ऐसा नहीं है कि सभी क्वेश्चन ऐसे हैं, कुछ क्वेश्चन अलग भी हैं, कुछ रेशियो में पूछे हैं, कुछ बिल्कुल ही सिंपल है, होते हैं क्वेश्चन तो आते हैं, कहाँ दिक्कत कर रहे हो। चलो कोई बात नहीं, कोई बात नहीं, कोई बात नहीं। अब देखिए इसी तरह डायरेक्ट क्वेश्चन पूछ लिया, the acceleration due to gravity at the moon surface, एक वो जी, जी बटा सिक्स वाला भी आता है तुम्हारे, वो पर नाइन्थ क्लास में आता है, इसलिए डिस्कस नहीं करेंगे। The acceleration due to gravity at moon surface is एक पॉइंट छः सात, if radius of the moon is one point seven four into छः metre, calculate the mass of the moon, use the known value of G. और बता दिया ना, बोला ना अपने आप लगाओ जी की वैल्यू, हमें मतलब नहीं है रे, हमें मतलब नहीं है। तो क्या बोलोगे, अरे क्या बोलोगे रे, तुम बोलोगे माफ़ कर दो हमें, हम बहुत बढ़िया पढ़ाई करेंगे। हाँ रे, अरे मास्टर जी ऐसे ही तो बोलते हैं, पढ़ता नहीं बच्चा आपका, अरे पढ़ेगा सर आज से, आज से सारा कुछ फ़ोन फोन बंद करवा देंगे इसका। हाँ रे जी कितना है, नाइन पॉइंट एट ही रखेंगे ना, अरे नहीं रे कितना है, एक पॉइंट सतासठ है, अरे हाँ क्या बोला, थोड़ा छोटा कर, अरे ज़्यादा छोटा कर दिया रे, एक पॉइंट सतासठ और आर का वैल्यू कितना है एक पॉइंट सेवन फोर। यार एक तो ना ये मैं ऊपर पेन चला देता हूँ ना तो दिक्कत हो जाती है, आज से हम पेंसिल चलाएंगे। जी कितना है पता नहीं हमें, तो हमारे तो दिमाग में ही है वो, कौन जी रे, है क्या इसमें? हाँ, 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 हाँ। क्या बातें, क्या बातें, क्या मुलाकातें, इसका आंसर ये आएगा। मानते हो, मानते हो, मानते हो, मानना पड़ेगा। तीसरा क्वेश्चन खत्म आपकी आंखों के सामने, एक परसेंट की भी दिक्कत नहीं होनी चाहिए। अरे यार तुम ऐसे करोगे ना तो परेशान हो जाता हूं मैं। ये देखना ज़रूरी है, नहीं तो काम बनना स्टार्ट नहीं होगा, नहीं होगा और नहीं होगा। चौथा क्वेश्चन आपके सामने है, नज़रों के, निगाहों के। अच्छा, बोला है एक बॉडी का वेट है 90 kilogram force on the surface of the earth, how much will it weigh on the surface of, बाहर बोल सकते हैं उसको कोई दिक्कत वाली है, वेट लिखना जरूरी नहीं होता, of the Mars, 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 Mars नहीं मार्स, कहीं वो तुम साउथ वाले चले जाओ उधर, whose mass is one upon nine and the, ये एंड the है, ठीक है, radius one upon two of the earth. सुनो जी, क्वेश्चन को वापस पढ़ते हैं, क्वेश्चन बड़ा अजीब सा लिखा गया है। एक बॉडी का वेट है 90 kilogram force on on the surface of the earth, ठीक है, how much it weight on the surface of Mars, दोनों की वैल्यू लिखना स्टार्ट करो। जी ई बराबर में आएगा बेटा जी एम ई अपॉन में आर ई का स्क्वायर, मानते हो, मानते हो, मानना पड़ेगा। अच्छा, अब दूसरा क्या निकालना है, मतलब बोला है मार्स, मास, ठीक है। अब ये रेशियो जो बना के दिया हुआ है ना, उस मास वन रेशियो नाइन दिया है और एक बटा दो दिया है, वैल्यू पुट कर दो, मतलब कैसे रखोगे रेशियो में निकाल के, रेशियो। अच्छा, G M upon G E दिया है तो क्या लिखेंगे, आ, सांस चढ़ गया, अरे नहीं रे, वो ऐसे से हो जाता है कई बार, हम नादान हैं, परेशान नहीं है रे, काटा काटा, अब आपके सामने है। अरे यार बड़ा ही परेशान करा है बच्चा, इसको ऐसे कर देते हैं, क्या करेगा, जी एम अपॉन में जी ई, ये छोटा एम कहीं छोटा, अरे यार तुम इसको दिक्कत करोगे मेरे को पता है, दिक्कत कर... अरे हट जा रे यार, काहे परेशान किया, देख ये भी आजकल गुस्से से मानता है, ठीक है। ये आएगा एम स्मॉल एम अपॉन में एम ई टी चुप, ये आएगा आर ई अपॉन में <laughs> आर एस का होल स्क्वायर। हाँ रे काहे परेशान हो रहा है, मास की तो बात पूछी है, इसको निकाल लेंगे तो ठीक है, ओके ओके। अब वैल्यू चेक कर, देख क्या बोला है, how much will the weight of the surface of Mars whose mass is one ratio nine and the radius कितना है, एक बटा दो है। एक की वैल्यू कितनी है, एक बटा नौ है, और एक की वैल्यू कितनी है, एक बटा दो है। आपके सामने है, वैल्यूज को क्रॉस चेक कर लेते हैं ताकि दिक्कत ना आए। हे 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 क्या बोला है, देख जी एम M M upon M E, M M upon M E into R E upon R E का स्क्वायर आ गया। तो अब इसके बाद क्या है, इसके बाद तो हलवा है। क्या है, हलवा है। एक की वैल्यू कितनी है, एक बटा एक बटा नौ, एक बटा नौ, और इसकी वैल्यू कितनी है, एक बटा दो। पर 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 पलटी मार गया ना। <laughs> क्या बात, क्या बात, क्या मुलाकात। अरे यार काहे परेशान किया है। तो ये आएगा जी एम अपॉन में जी ई कितना आएगा, चार अपॉन नौ। बट कहानी में ट्विस्ट है रे, जी एम पूछा है, क्या बोलोगे, क्या बोलती है रे पब्लिक? पब्लिक बोलती है चार बटा नौ इंटू जी ई करो। और आप अगर चाहते हो इस तरह से नहीं करना तो आप ऐसे भी कर सकते हो। डब्ल्यू एम की बात करेंगे तो एम जी एम की बात करेंगे, एक ही बात है, एम का मल्टीप्लाई कर दो, वो दोनों तरफ से कट जाएगा। तो हम सीधा आपको बता देते हैं इसकी वैल्यू के लिए, हैं, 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 कितना लिखा है, नब्बे दिया था, कितना दिया था, नब्बे किलोग्राम फोर्स दिया है। तो ये आएगा चार बटा नौ इंटू नब्बे, काटा काटा चालीस किलो एफ। जी एम की वैल्यू कितनी आ गई, चालीस किलो एफ। कहाँ है रे बाबू राव, अरे यार ऐसे परेशान। अरे बेटा वो कट जाएगा, काहे दिक्कत कर रहे हो, सेम बताया है ना तुम्हें, एम से एम कट जाएगा। मानते हो, मानते हो, मानना पड़ेगा। आसान चीज है, मुश्किल बिल्कुल नहीं है। बारी बारी बोलूंगा, बारी बारी बोलूंगा और बारी बारी बोलता रहूंगा। हाँ सीधी सी बात है। एग्जाम्पल नंबर पांच क्या बोल रहा है, बोल रहा है compare the gravitational acceleration of the earth due to attraction of the sun, ओहो सूरज देवता जी, with the due to attraction of moon, ओहो चंदा मामा। Given the mass of the earth M S कितना है, एक पॉइंट निन्यानवे दस के और तीस, और ये इतना है। Distance of the sun of the earth moon, R E S की वैल्यू कितनी दी है, इतनी दी है, और आर ई एम भारी काम, भारी काम। अच्छा एफ बराबर में क्या होता है, एम जी, अर्थ का पहला क्या है, E S, G M E M S upon में आर ई एस का स्क्वायर, काटा काटा। अरे यार ये एम जी लिख के तुम क्या लिखते हो, आर लिखते हो, बहुत ही नाइंसाफी वाली बात है। हाँ रे जी आएगा रे, एम एफ बराबर एम जी नहीं होता, हो जाती है गलती, इंसान है गलतियों का पुतला है। हाँ रे एम एस अपॉन में आर ई एस का स्क्वायर, पहला ये आ जाएगा। सेकंड क्या आएगा, सीधा लिख दूं, सीधा लिख दूं, जी ई एम बराबर में एम से एम काट देंगे, जी एम ई का कट जाएगा, एम एम मार्स जो मून का रह जाएगा, मार्स नहीं, मार्स वाला क्वेश्चन करके हैं तो याद आ रहा है, आर ई एम का स्क्वायर। बस अब कुछ नहीं है। अब कंपेयर करना है ना इनको, क्वेश्चन में पढ़ो कंपेयर। अरे बेटा कुछ नहीं किया, देख यहाँ पे एम ई आता, एम एम आता, एम ई से एम ई कट गया जैसे ऊपर में कटा है। अच्छा अच्छा अच्छा, चलो दोनों को डिवाइड कर दो, आर ई एस और sorry G E S upon G E M. क्या बोलते हो रिपब्लिक, अरे यार वो जी जी समय सिस्टम ही खराब हो जाता है ऐसे। एम एस बिछड़ गए तो ये दिल लगेगा नहीं। हाँ रे, पढ़ाई की बात कर रहे हैं, तुम कहाँ जा रहे हो। अपॉन में जी एम एम अपॉन में आर ई एम का स्क्वायर। ये आपको एस थोड़ी लग रहा है, ये ई है बेटा। हाँ अच्छा एक चीज करो, काटो, काटा काटा, ये आएगा G E S upon G E M बराबर में एम एस अपॉन में एम एम, इसका एक ब्रैकेट बनाओ, आर ई एम पलटी मार जाएगा, R E M upon R E S, इसका स्क्वायर आ जाएगा। अब आपके पास एम एस की वैल्यू है, एम एम की वैल्यू है, आर ई एस की वैल्यू है, आर ई एम की वैल्यू है। वैल्यू पुट करके चेक करते हैं, हमें नहीं मतलब है, हमारा वैल्यू क्या है ये देख लो पहले, M S upon M M, G S ऊपर है, अरे कहाँ रह गया रे, अच्छा यार, M S upon M M into R E M upon R E S, R E M upon R E S और उसका होल स्क्वायर। वैल्यू जब पुट करेंगे तब हमारा वैल्यू जो आएगा, दोनों का रेशो कितना आएगा, 179.8 रेशो 1, 179.8 रेशो 1। ध्यान रखना जी, ये इसका रेशो है। इतना काट पीट नहीं कर सकते जी, ठीक है, मानते हो मानते हो मानना पड़ेगा। पूरा काट दिया इसने इस, इसके साथ, काटा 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 काटा, जो भी है 179.8 रेशो 1 आया था जी। Acceleration due to gravity of the earth, इससे आसान मेरे को लगता नहीं आपको आ, मिलेगा, या आप बोल सकते हैं कि आपने किया होगा या कर लिया, जो भी है। इसका जो सेकंड पार्ट है हाइट वाला, उसके बारे में डिस्कशन करेंगे, बहुत ही इंपॉर्टेंट है। पढ़ाई करते रहो, नोट्स बनाते रहो तो दिक्कत नहीं आएगी, ठीक है। तो इनसे बिछड़ना नहीं, किताबों से बिछड़ना नहीं, किताबों से बिछोड़ा हो गया तो दिक्कत हो जाएगी। वही बोलते हैं ना, अगर आप पढ़ाई लगातार करते रहोगे तभी काम बनना स्टार्ट रहेगा। नोट्स बनाते रहो, काम करते रहो, नहीं तो दिक्कत परेशानी दुविधा रहेगी रहेगी। और अपने जो भी प्रॉब्लम आते हैं उनको इस वीडियोज़ में उसको बैक करिए, पॉज करिए, करना स्टार्ट करिए ताकि किसी प्रकार की कोई परेशानी ना आए। और इसका जो नेक्स्ट लेक्चर आएगा हाइट मतलब एल्टीट्यूड और लैटिट्यूड वाला, डेप्थ में जाएंगे, हाइट में जाएंगे, फिर अब शेप ऑफ the earth की बात करेंगे, वो पर उसमें नहीं होगा, वो नेक्स्ट लेक्चर में होगा। खूब सारे न्यूमेरिकल की बात भी करेंगे, तो दिक्कत नहीं करनी, आराम से काम करते रहिए और बिल्कुल तैयारी करते रहिए। अब इस क्वेश्चन की तो वापस आता हूँ, इस क्वेश्चन में दिक्कत नहीं करनी और आराम से करना है। आर ई एस और आर ई एम में ध्यान रखना है। बिछड़ गए तो ये दिल लगेगा नहीं, तो पढ़ाई में ध्यान रखना, बिछड़ गए तो ये दिल लगेगा नहीं, लगेगा, लगने लगा है पर लगेगा नहीं, ध्यान रखना जी। पढ़ाई करते रहें, सभी को all the very best, thank you very much.